आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन को बताना है which of the following is a tautology. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि चारों स्टेटमेंट में से बतानी है कौन सी tautology है। तो ये जो आपको चार ऑप्शन गिवन है हमको सबके लिए चेक करना पड़ेगा, ठीक है। देखो tautology में क्या होता है कि उसकी जो सारी ट्रूथ वैल्यूज होती हैं सब सब क्या होती है, ट्रू होती है, ट्रूथ वैल्यूज होती है अपनी, ठीक है। तो देखते हैं कि इसमें कौन सी लेवल की ऐसी है, कौन सी स्टेटमेंट की सारी ट्रूथ वैल्यू अपनी ट्रू आएंगी, तो उसको tautology में बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो पहले मैं क्या करता हूँ, पी एंड क्यू की ट्रूथ टेबल बना लेता हूँ। ये रहेंगे true true false false true false true false, ठीक है। अब हमको फर्स्ट पार्ट में निकालना है पी कंजक्शन क्यू। देखो फर्स्ट पार्ट के लिए यहाँ पर निकालता हूँ, पहले पी कंजक्शन क्यू की टेबल बना लेता हूँ यहाँ पर। सो पी कंजक्शन क्यू दोनों में एड ऑपरेटर लगाएंगे, ट्रू एंड ट्रू का ट्रू, ट्रू फॉल्स में फॉल्स, फॉल्स ट्रू में भी फॉल्स एंड फॉल्स फॉल्स में फॉल्स। नेक्स्ट निकालना है हमें P implication of P conjunction Q, ठीक है। पी के साथ इम्प्लीकेशन लेना है इसका। सो ट्रू ट्रू में वैल्यू ट्रू आती है, ट्रू फॉल्स में वैल्यू फॉल्स आएगी अपनी। जब ये ट्रू होगा और ये फॉल्स होगा तभी फॉल्स आता है, वरना हमेशा ट्रू रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ट्रू और यहाँ पर भी ट्रू अपना ये वैल्यू। सो जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर एक वैल्यू फॉल्स आ गई, तो इसलिए tautology तो नहीं हुआ, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया मेरा, ठीक है। अब सेकंड ऑप्शन के लिए देखते हैं। देखो सेकंड ऑप्शन में है Q conjunction with P implication Q। तो देखो पी इम्प्लीकेशन क्यू की मेरी टेबल कहाँ है, वो यहाँ पर बना लेता हूँ पहले मैं पी इम्प्लीकेशन क्यू की टेबल। तो पी इम्प्लीकेशन क्यू में मेरी वैल्यू फॉल्स कब होगी, इस केस में खाली, वो हमेशा ट्रू रहेगी, वरना जब ये ट्रू और ये फॉल्स है तो इस केस में खाली मेरी फॉल्स रहेगी, सेकंड केस में, बाकी सब में ट्रू रहेगी चारों केस में। अब क्या करना है, क्यू के साथ कंजक्शन लेना है इसका। तो क्यू के साथ कंजक्शन लेंगे तो वैल्यू है ट्रू और यहाँ पर भी ट्रू है, ट्रू ट्रू में ट्रू रहेगा। नेक्स्ट है फॉल्स और इधर भी फॉल्स, तो फॉल्स रहेगा। True true same and next false true का भी फॉल्स अपना, ठीक है। तो ये जैसे ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स आ रही है तो ये भी मेरी tautology नहीं हुई, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। थर्ड ऑप्शन चेक करते हैं अब। थर्ड ऑप्शन में पी इम्प्लीकेशन क्यू है, तो वो तो मैं निकाल चुका हूँ पी इम्प्लीकेशन क्यू की टेबल, ठीक है। और यहाँ पर है P conjunction of negation Q, तो ये निकालते हैं पहले, पहले नेगेशन क्यू की टेबल लिख लेते हैं यहाँ पर। नेगेशन क्यू हो जाएगा मेरा फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू, ठीक है। अब पी के साथ कंजक्शन लेना है इसका, तो यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं P conjunction of negation Q, तो वो क्या हो जाएगा, ट्रू फॉल्स वैल्यू आएगी फॉल्स, ट्रू ट्रू में आएगी ट्रू, फॉल्स फॉल्स में फॉल्स, फॉल्स ट्रू में फॉल्स, ठीक है। तो ये बन गया अपनी टेबल्स, ट्रू टेबल आ गई इसकी P conjunction of negation Q की, ठीक है। अब क्या लेना है, देखो यहाँ पर पी इम्प्लीकेशन क्यू का हमें नेगेशन लेना था, तो यहाँ पर लिख लेता हूँ पहले मैं थर्ड पार्ट अपना negation of P implication Q। तो पी इम्प्लीकेशन क्यू की टेबल ये रही, इसका नेगेशन लेंगे तो false true false and false, ठीक है। नेगेशन में हमारा रिवर्स हो जाता है ट्रूथ वैल्यूज।
अब क्या लेना है हमें, इसका इक्विवेलेंट लेना है इसके साथ, इस वाले टेबल का। तो यहाँ पर negation of P implication Q, ठीक है, और यहाँ पर क्या है अपनी values, P conjunction of negation Q. तो हमें इस टेबल का और इस टेबल का क्या लेना है हमें, देखो यहाँ पर कैसे निकालेंगे, फॉल्स और फॉल्स में आएगी ट्रू मेरी, नेक्स्ट ट्रू एंड ट्रू में वैल्यू ट्रू आएगी, फिर फॉल्स एंड फॉल्स में वैल्यू कितनी आएगी अपनी, ट्रू आएगी अपनी। इधर अपना फॉल्स वैल्यू है क्योंकि देखो हमें नेगेशन लेना था, यहाँ पर ट्रूथ था तो यहाँ पर फॉल्स है, और लास्ट हमारा क्या है फॉल्स, और इधर भी फॉल्स है तो इधर भी वैल्यू ट्रू आएगी अपनी, ठीक है। क्योंकि जो ये ऑपरेटर होता है इसके लिए हम अगर दोनों जगह फॉल्स है फिर दोनों वैल्यू ट्रू है तो भी हमारा ट्रू आता है, अगर एक फॉल्स है एक ट्रू है तो फॉल्स आता है वैल्यू। तो देखो जैसे कि देख सकते हैं ये क्या आ रहा है अपना tautology आ रहा है अपना, ठीक है, यानी क्योंकि इसके अंदर सारी ट्रुथ वैल्यूज आ रही है अपनी, तो ये हो जाएगा अपना tautology, और ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर अपना ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। हम फोर्थ ऑप्शन के लिए भी चेक करते हैं ये आता है कि नहीं आता। देखो फोर्थ ऑप्शन में पी कंजक्शन क्यू है, सो पी कंजक्शन क्यू की टेबल हमने बनाई हुई है अपनी, ये रही पी कंजक्शन क्यू की टेबल। हमें इसका क्या लेना है, नेगेशन क्यू की टेबल अपनी बनाई हुई है, ये रही। तो यहाँ पर लिख लेता हूँ fourth part P conjunction Q negation Q के साथ लेना है हमें, ठीक है। अब इस टेबल में और इस टेबल में लेना है हमें, देखो ट्रू फॉल्स आ गया तो पहले ही फॉल्स आ गया यहाँ पर, तो फिर फॉल्स ट्रू तो ये भी फॉल्स, फॉल्स फॉल्स तो ये ट्रू आ गया, एंड फॉल्स ट्रू तो ये भी फॉल्स आ गया, तो यानी ये भी tautology नहीं हुआ मेरा, तो खाली option number third is the right answer, ठीक है। This is the final right answer. Okay, thank you friends.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।